तो फ़िलहाल दोस्तों आज की इस वीडियो में हम लोग यहाँ पर बात करने वाले हैं कि किस तरह से आप लोग जो है अपने BCGROUND NOISE को कैंसिल कर सकते हैं। तो दोस्तों फ़िलहाल अभी जो आप लोग मेरा ये वॉइस सुन रहे हैं ये दोस्तों विदाउट NOISE कैंसिलेशन का है, और अभी जो आप लोग ये मेरा वॉइस सुन रहे हैं ये दोस्तों विथ NOISE कैंसिलेशन का है। तो दोनों में दोस्तों आपको अंतर मिल गया होगा। यहाँ पर आप लोग ये जो वॉइस सुन रहे हैं ये दोस्तों विदाउट NOISE कैंसिलेशन का है, और ये जो दोस्तों आप लोग मेरा ये वॉइस सुन रहे हैं ये दोस्तों विथ NOISE कैंसिलेशन का है। तो दोस्तों दोनों में आपको डिफर समझ में आ गया होगा कि विदाउट NOISE कैंसिलेशन और विथ NOISE कैंसिलेशन में क्या आपको डिफर देखने को मिल जाता है। तो, तो दोस्तों आज की इस वीडियो में हम लोग यहाँ पर पूरा डिटेल जानने वाले हैं कि किस तरह से आप लोग जो है वो अपने BCGROUND NOISE को कैंसिल कर सकते हैं बहुत ही आसान तरीका से। बस आप लोग को एक सॉफ्टवेयर की रिक्वायरमेंट है और दोस्तों उसके जरिए आप लोग क्या कर सकते हैं, अपने वीडियो का बैकग्राउंड का NOISE जो है उसको आप लोग कैंसिल कर सकते हैं बहुत ही आसान तरीका से। तो चलते हैं और शुरू करते हैं।
तो दोस्तों BCGROUND NOISE को कैंसिल करने के लिए आपको एक सॉफ्टवेयर की रिक्वायरमेंट होगी जिसका नाम है दोस्तों AUDACITY। और AUDACITY का ये सॉफ्टवेयर आपको ओपन कर लेना है। अगर आपको नहीं मिलता तो आप लोग डिस्क्रिप्शन में जाइए, वहां मैं इसका लिंक दे दूंगा, सिंपली आपको वहां से डाउनलोड कर लेना है। आपको यहाँ पर ओके पे क्लिक कर लेना है और जिस भी साउंड का BCGROUND NOISE को आपको कैंसिल करना है उसको सिंपली आप इसमें इंपोर्ट कर लीजिए। तो हम यहाँ से इसको इंपोर्ट कर लेते हैं इस तरह से। और दोस्तों यहाँ पर जैसा कि आप लोग देख पा रहे हैं कि मेरा इतना ज्यादा BCGROUND NOISE भरा पड़ा है, ठीक है। तो सबसे पहले इसको हम अगर प्ले करके सुनते हैं तो इसका कुछ साउंड इस तरह से आपको देखने मिल जाएगा।
तो स्वागत है दोस्तों हमारे कुमार के इस यूट्यूब चैनल।
ठीक है, तो दोस्तों यहाँ पर अभी साउंड जो आप लोग इतना देख पा रहे हैं ये दोस्तों मेरा BCGROUND NOISE है और इसको मुझे कैंसिल करना है। तो सबसे पहले आपको कोई सा भी एक BCGROUND NOISE को सिलेक्ट कर लेना है जिसको आपको रिमूव करना है। तो मैं यहाँ से इतना को सिलेक्ट कर लेता हूँ और उसके बाद जाना होगा आपको इफेक्ट में। इफेक्ट में जाने के बाद आपको जाना होगा NOISE रिडक्शन में, और NOISE रिडक्शन में जाने के बाद आपको यहाँ पर गेट NOISE प्रोफाइल करना है और उसके बाद सिंपली कंट्रोल ए की मदद से सारा को आपको कॉपी कर लेना है। और कॉपी कर लेने के बाद जाना होगा आपको इफेक्ट में, और इफेक्ट में जाने के बाद फिर से आपको जाना होगा NOISE रिडक्शन में, और यहाँ जाने के बाद आपको सिंपली इस पे ओके कर देना है, ठीक है। तो ओके जैसे करेंगे तो यहाँ पर देख पा रहे हैं कि मेरा NOISE, NOISE का जो लेवल था वो बहुत ही ज्यादा कम हो गया है। और अगर आपको लगता है कि मुझे और कम करना चाहिए तो आप फिर से इसको सेलेक्ट कीजिए इतना को, उसके बाद फिर से इफेक्ट में जाइए और NOISE रिडक्शन में गेट NOISE कंट्रोल ए से पूरा को सेलेक्ट कीजिए, इफेक्ट में जाइए और फिर से NOISE रिडक्शन में और यहाँ से ओके कर दीजिए, ठीक है। तो दोस्तों यहाँ से क्या होगा कि आपका NOISE जो था वो सारा रिमूव हो चुका है और अभी हम इसको प्ले करके देखते हैं तो कुछ इस तरह से आपको देखने को मिल जाएगा। तो देखिए यहाँ पर दोस्तों थोड़ा सा भी अभी आपको NOISE नहीं मिल रहा है, तो यहाँ पर आपको थोड़ा सा भी NOISE नहीं मिल रहा है। उसके बाद आपको और अगर साउंड क्वालिटी थोड़ा अच्छा करना है तो आप इफेक्ट में जाइए, यहाँ से आप थोड़ा सा इको डाल सकते हैं 0.1 ऊपर में और नीचे में भी 0.1 रख के इसको आप ओके कर दीजिए। उसके बाद थोड़ा आपको ट्रेबल और बेस चाहिए तो आप लोग फिर से इफेक्ट में जाइए और यहाँ पर जाने के बाद बेस और ट्रेबल, तो मैं अपना जो ऑडियो रिकॉर्ड करता हूँ तो उत-, इसमें मैं बेस जो है वो 12 रखता हूँ, ट्रेबल जो है 10 रखता हूँ और वॉल्यूम डीबी जो है वो 2.0 रखता हूँ। उसके बाद सिंपली आपको अप्लाई करना है और अप्लाई करने के बाद दोस्तों आपका साउंड क्वालिटी इतना अच्छा बन जाएगा कि आप लोग मत पूछिए।
उसके बाद सिंपली आपको फाइल में जाना है, यहाँ से एक्सपोर्ट ऑडियो करना है और उसके बाद आप जिस लोकेशन में इसको सेव करना चाहते हैं वहां से इसको सेव कर लीजिए और सिंपली आपको सेव कर लेना है और ये दोस्तों यहाँ पर ओके कर लेना है। तो दोस्तों यहाँ से आपका ऑडियो क्वालिटी एक अच्छा खासा क्वालिटी में वो कन्वर्ट हो जाएगा। इसमें जितना सारा आपका BCGROUND NOISE था वो सारा कैंसिल हो जाएगा और दोस्तों एक आपको अच्छा जो है वो क्वालिटी वाला साउंड मिल जाएगा। तो दोस्तों इस तरह से आप लोग भी जो है वो अपने ऑडियो का BCGROUND NOISE को कैंसिल कर सकते हैं इस सॉफ्टवेयर की मदद से। सॉफ्टवेयर आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहां से आप लोग इसको सिंपली करके डाउनलोड कर सकते हैं। तो आशा करता हूं दोस्तों वीडियो आपको पसंद आया होगा। वीडियो अगर पसंद है तो वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और चैनल पर दोस्तों फर्स्ट टाइम आए तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिए। मिलते हैं दोस्तों एक नए वीडियो के साथ, एक नए टॉपिक के साथ। अभी तक के लिए दोस्तों जय हिंद, वंदे मातरम।